Hello everyone, welcome back to Vandana ki Rasoi. तो क्रिसमस के मौके पर आज हम बनाने जा रहे हैं Chocolate Brownie, जिसके लिए आपको किसी भी ओवन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हम आज इसे गैस पर ही बनाने जा रहे हैं एक कढ़ाई के अंदर। तो आइए बिना देरी किए शुरू करते हैं हम हमारी आज की रेसिपी। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर ली है 200 ग्राम के करीब डार्क chocolate, जिसे कि मैंने माइक्रोवेव में मेल्ट कर लिया था। सर्दी बहुत है तो इसीलिए ये दोबारा से जमने लगी है। और अब हम इसमें डाल देंगे 100 ग्राम के करीब बटर। विदाउट सॉल्ट बटर है ये, इसको मैंने माइक्रोवेव में मेल्ट कर लिया था। बटर डालकर हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो 100 ग्राम बटर डाला है और 200 ग्राम मैंने chocolate ली है और इसको अब हम अच्छे से मिक्स कर रहे हैं। बटर मिक्स करने के बाद अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ condensed milk. 150 gram condensed milk लिया है। ये condensed milk मैंने घर पर ही बनाया है। आपको इस condensed milk की रेसिपी मेरे चैनल पर मिल जाएगी, या फिर मैं इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूँगी, तो आप इसको वहाँ से देख सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर लें इसके अंदर। ये अच्छे से मिक्स हो गया है तो चलिए ओवन तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई में नमक डाल लिया है। तो नमक डालने के बाद हम इसमें रख देंगे स्टैंड और इसको अब हम गर्म होने देंगे। तो प्री हीट कर लेंगे हम इसे 10 से 15 मिनट के लिए बिल्कुल स्लो फ्लेम पर। और अब ये हमारी chocolate, condensed milk और बटर अच्छे से मिक्स हो गए हैं। और चलिए अब हम बना लेते हैं कुछ ड्राई इंग्रेडिएंट्स। यहाँ पर मैंने एक बोल ले लिया है और इसके ऊपर एक छलनी रख ली है। और सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ 150 ग्राम के करीब मैदा। मैदा हमने इसमें डाल दिया है और अब मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ स्पून बेकिंग पाउडर का। साथ में ही हम इसमें थोड़ा सा बेकिंग सोडा ऐड कर देंगे। वन फोर्थ स्पून बेकिंग सोडा का ऐड कर दिया है और साथ में ही मैं इसमें ऐड कर रही हूँ वन स्पून कोको पाउडर का। और अब हम इसको छान लेंगे और ये जितनी भी इसमें ये गांठें हैं, जितनी भी इसमें ये गोलियाँ हैं, हम इनको तोड़ लेंगे और इनको भी हम अच्छे से इसी में ही छान देंगे। और अब हम इसको हल्का सा मिक्स कर लेंगे। बहुत ज़्यादा मिक्स करने की ज़रूरत नहीं है, बस इसको हल्का सा ही मिक्स करेंगे हम। तो चलिए अब इस वेट इंग्रेडिएंट्स में हम ड्राई इंग्रेडिएंट्स ऐड कर लेते हैं। तो हम इसको थ्री पोर्शंस में डालेंगे। तो सबसे पहले एक पोर्शन डालकर हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब हम सेकंड टाइम डाल रहे हैं ये मटेरियल। इसको भी अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दूसरी बार डालने के बाद अब ये लास्ट टाइम मटेरियल हमने इसमें डाल दिया है और अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर हमने सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स और वेट इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लिया है। चलिए अब इसके लिए एक बेकिंग ट्रे तैयार करते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये बेकिंग ट्रे ले ली है और इसमें मैंने बटर पेपर लगा दिया है। साइड के कॉर्नर्स पर भी मैंने इस पे बटर पेपर लगाया है और अब मैं इसको थोड़ा सा ऑयल से ग्रीस कर रही हूँ। तो इसको मैंने ऑयल से ग्रीस कर लिया है और अब हम इसमें ऐड करेंगे, हमारा मटेरियल सारा इसमें ऐड कर देंगे।
तो ये थोड़ा थोड़ा करके मैं इसमें मटेरियल ऐड कर रही हूँ। तो ये chocolate वाला सारा मटेरियल मैंने ट्रे में शिफ्ट कर दिया है और अब इस मटेरियल को हम अच्छे से चारों तरफ़ स्प्रेड कर देंगे। तो ये मटेरियल हमने अच्छे से सेट कर लिया है और अब मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ थोड़े से वॉलनट्स, जिनको कि मैंने थोड़ा थोड़ा क्रश कर लिया है। ये वॉलनट्स हम इसके ऊपर डाल देंगे। ये मटेरियल थिक है तो ये वॉलनट्स जो है वो ऊपर ही रहेंगे, नीचे नहीं जाएँगे। तो चलिए अब हम इसको रख देते हैं हमारे ओवन में। तो ये पैन हमारा गर्म हो गया है तो चलिए अब हम इस बेकिंग ट्रे को इसमें रख देते हैं और ऊपर से इसको ढक देंगे और 20 से 25 मिनट तक हम बिल्कुल स्लो फ्लेम पर इसे ऐसे ही पकने देंगे। तो 20 मिनट हो गए हैं, चलिए चेक कर लेते हैं एक बार हम। तो ये देखिए साइड से तो ये बहुत अच्छे से पक गया है, लेकिन सेंटर से कई बार कच्चा होता है तो चलिए नाइफ से टेस्ट कर लेते हैं। तो देखिए सेंटर से अभी कच्चा है तो अब हम इसे 10 मिनट तक और पका लेंगे ऐसे ही ढक कर। तो 10 मिनट हो गए हैं इसे पकते हुए तो चलिए एक बार फिर से इसे चेक कर लेते हैं। तो इस बार मैंने टूथपिक ली है इसे चेक करने के लिए। तो ये देखिए, टूथपिक जो है वो बिल्कुल क्लीन निकली है हर साइड से, सेंटर से भी और साइड से भी। तो चलिए अब इसे बाहर निकाल लेते हैं और बाहर निकाल कर ठंडा कर लेते हैं। तो ब्राउनी हमारी बहुत अच्छे से पक गई है और मैंने इसे निकाल लिया है और ये अब ठंडी भी हो गई है। तो चलिए अब इसे प्लेट में रख लेते हैं। तो बटर पेपर लगाने के कारण ये बहुत आसानी से निकल गई है मोल्ड से। और तो चलिए अब हम इसे प्लेट में रख लेते हैं और ये देखिए साइड से कितने अच्छे से पक गई है ये। तो चलिए अब हम इसको पीसीस में कट कर लेते हैं। नाइन पीसीस कट करेंगे हम इसके। ये देखिए ये कितनी आसानी से कट रही है और इस नाइफ भी देखिए कितना क्लीन निकल रहा है। It means हमारी ब्राउनी जो है वो अच्छे से पक गई है। तो पीसेस हम इसके कट कर लेंगे अच्छे से। आप जैसे चाहे इसके पीसेस कट कर सकते हैं। तो ये देखिए, ये हमारी ब्राउनी जो है वो बनकर एकदम तैयार है। तो इस तैयार Chocolate Brownie के ऊपर अब हम डाल लेंगे थोड़ा सा हर्शी सिरप। तो ये chocolate हर्शी सिरप मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ। इससे टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। तो आप इसे बनाकर फ्रिज में रख लें। जब भी आपको मीठे की क्रेविंग हो तो इसे 30 सेकंड माइक्रोवेव करें और उसके बाद इसके ऊपर वनीला आइसक्रीम डालकर इसे खाएँ। आइसक्रीम से इसका टेस्ट डबल हो जाता है। ठंडे और गर्म का यह कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा लगता है। तो आप भी इसे क्रिसमस के मौके पर ज़रूर बनाएँ। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। और हाँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। तो मिलते हैं हम हमारी अगली वीडियो में। तब तक stay safe, stay healthy and thanks for watching my video. Bye bye.